फ्रेंड्स, आप सभी का Sunil exam hundred channel में स्वागत है। मैं सुनील आप सभी का Sunil exam hundred channel में स्वागत करते हैं। आज आपको हम लेके आए हैं संधि क्या है, संधि कितने प्रकार की होती हैं और संधि को हम कैसे पहचान सकते हैं और संधियों में हम क्या-क्या पढ़ते हैं और संधि किस टाइप से या किस चीज़ों से मिलकर बना होता है, उन सारी की चर्चा इस के इस सेशन में होने वाली है। उन सभी पॉइंट की चर्चा आपको इस सेशन में मिलने वाला है। सभी छात्र इस वीडियो को अंत तक देखिएगा तो आपको समझ आ पाएगा कि संधि कितने प्रकार की होती है और संधि में कौन-कौन से शब्द पढ़ने पड़ते हैं आपको और संधि में किस-किस टाइप से परिवर्तन होते हैं। तो आप सभी लोग अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा और इन सारे फैक्ट को नोट करिएगा, क्योंकि अब आपको नए-नए फैक्ट और नए-नए पॉइंट्स इन सभी ग्रामर पोर्शंस के, हिंदी के जितने भी ग्रामर पोर्शन होते हैं उन सभी की चर्चा होने वाली है आपकी इसी वीडियो, इसी वीडियो, इस वीडियो में कुछ कंटेंट्स आपको एक्सप्लेन किए गए हैं और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें इसके आगे का पोर्शंस समझाया जाएगा। हाँ, तो जानिए पहले संधि क्या होती है। संधि, संधि क्या होती है? संधि क्या होती है आपको पता है कि संधि सर दो वर्णों का मेल होता है, मतलब दो शब्द को आपस में मिलाने से क्या बनता है या फिर जो परिवर्तन होता है उसमें उसे बोला जाता है संधि। तो याद रखिएगा, दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को संधि कहते हैं। अब बात करते हैं संधि के भेद क्या-क्या होते हैं या संधि के भेद कितने प्रकार के होते हैं। तो याद रखिएगा संधि का जो भेद होता है वो तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और यण संधि। यस, संधि कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं, सॉरी विसर्ग संधि, स्वर, स्वर संधि, विसर्ग संधि और व्यंजन संधि। इन भेद से आप पढ़ेंगे संधि के तीन भेद। संधि कितने भेद? तीन भेद। अब इस भेद के भी कुछ प्रकार होते हैं, उनकी भी चर्चा करने वाले हैं हम। स्वर संधि आपको सबको पता है, ए से आ तक के जितने शब्द होते हैं वो सारे स्वर के अंतर्गत आते हैं और क से ज्ञान तक के जो वर्ड होते हैं वो व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो स्वर संधि क्या होती है? स्वर संधि जानिएगा पहले। स्वर संधि दो स्वरों के मेल से, दो स्वरों, कितने? दो स्वरों, दो स्वरों के मेल, हाँ, दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन, मतलब उसमें दो स्वर आपस में अगर हम मिला दिया जाए, कितने स्वर? दो स्वर आपस में मिला दिया जाए तो जो उसमें परिवर्तन होता है वो आपका क्या होता है? स्वर संधि होता है। क्या होता है? स्वर संधि होता है। स्वर संधि के निम्न प्रकार से भेद होते हैं। दो स्वरों के, दो स्वरों के, दो व्यंजन की बात नहीं हो रही है, दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं और स्वर संधि निम्न प्रकार के भेद होते हैं। और स्वर संधि के निम्न भेद होते हैं।
अब हम पढ़ते हैं इनके भेद की चर्चा। हालांकि हाँ, इस टाइप से अगर क्वेश्चंस या फिर इस टाइप से आप अपने कॉपी में नोट करते हैं तो आपको आने वाले हर एक कंपटीशन एग्जाम्स या फिर हर एक बोर्ड के एग्जाम्स में बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चंस आपके हर एक एग्जाम्स में आता है, हिंदी से जो भी क्वेश्चंस बनते हैं। दीर्घ संधि क्या होती है? अब दीर्घ मतलब भी समझ आ रहा है, बड़ा सेंटेंस की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? दीर्घ मतलब बड़े सेंटेंस की, जहाँ बड़ी मात्रा लगी हो। कौन सी मात्रा? बड़ी मात्रा। याद रखिएगा, बड़ी मात्रा की बात हो रही है, छोटी मात्रा की बात नहीं हो रही है। जहाँ बड़ी मात्रा लगी हो वह दीर्घ संधि होती है। दीर्घ संधि होती है। कौन संधि होती है? दीर्घ संधि होती है। कौन सी मात्रा लगी हो? बड़ी मात्रा लगी हो, उसे बोला जाता है दीर्घ संधि। जैसे विद्यालय, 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 भानुदय और देवासुर आदि। जैसे विद्यालय बी, इसमें दा बड़ा आ का मात्रा लगा है, और भानुदय, भानु नु में बड़ा बड़ा बड़ी मात्रा लगी है, और आपको सु में भी बड़ी मात्रा लगी है, व में भी बड़ी मात्रा लगी है। तो देख सकते हैं जिस सेंटेंस में या जिस शब्द में या जिस अक्षर में बड़ी मात्रा का यूज किया गया हो, बड़े सेंटेंस का यूज किया गया हो, बड़ी मात्रा का यूज किया गया हो, उसे बोला जाता है दीर्घ संधि। इसकी परिभाषा लिखना है आपको, जहाँ बड़ी मात्रा लगी हो उसे दीर्घ संधि कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल्स के लिए विद्यालय, भानुदय और देवासुर। अब बात करेंगे हम गुण संधि की। गुण संधि क्या होती है? जहाँ एक मात्रा लगी हो, क्या लगी हो? जहाँ सिर्फ एक मात्रा लगी हो। कितनी मात्रा है? एक मात्रा। बड़ी मात्रा की बात होती है दीर्घ संधि। जहाँ सिर्फ एक मात्रा लगी हो उसे बोला जाता है गुण संधि। एक जो बनाया गया कंटेंट्स ये खुद हमने लिखा है अपने कॉपी में और हमने नोट्स किया है, और इन सारे कंटेंट्स को हम रिकॉल करते रहते हैं हर एक दिन। ये नोट्स खुद का बनाया हुआ है, आप सभी लोग इसको अच्छे से पढ़िएगा और अपने कॉपी में नोट कीजिएगा। जहाँ एक मात्रा लगी हो वह गुण संधि होती है। फॉर एग्जाम्पल्स के लिए नरेश, महोदय, महेश और देवेश। सिर्फ एक मात्रा देख सकते हैं, ए में एक मात्रा, महोदय में एक मात्रा, महेश में भी एक मात्रा और देवेश, इन सभी में क्या लगा है? सिंगल मात्राएं लगी हैं। कितनी मात्रा लगी हैं? सिंगल मात्राएं लगी हैं, इसलिए इन्हें बोला गया है गुण संधि। अब बात करते हैं अगले संधि की, वृद्धि संधि क्या होती है? वृद्धि संधि, अयड़ संधि, अयादि संधि भी आने वाली है। तो याद रखिएगा वृद्धि संधि जहाँ दो मात्रा लगी हो, याद रखिएगा जहाँ दो मात्राएं लगी हों उसे बोला जाता है वृद्धि संधि। यहाँ पे दीर्घ वृद्ध लिखा गया है, वृद्धि संधि। दीर्घ का मतलब ही बड़ा होता है, लेकिन वृद्धि का मतलब ही होता है बड़े सेंटेंस को जोड़ना। तो वृद्धि संधि जहाँ दो मात्राएं लगी हों उसे बोला जाता है वृद्धि संधि। जैसे एग्जाम्पल्स के लिए सदैव, सदैव एकक होना, वनस्पति, महोत्सव, इस टाइप से जो सेंटेंस होते हैं वो सारे क्या होते हैं आपके वृद्धि संधि। मतलब याद रखिएगा जहाँ डबल मात्राएं, जैसे आपने देखा होगा ए फिर आय में क्या होती हैं, डबल मात्राएं होती हैं।
नो नय, नो नय, नय में क्या होती है, डबल मात्राएं होती हैं, तो इसलिए बोला गया है जहाँ दो मात्रा लगी गई हो, कितनी मात्रा लगी हो, दो मात्रा लगी हो, उसे बोला जाता है वृद्ध संधि बोली जाती है। क्या बोली जाती है, वृद्ध संधि बोली जाती है। याद रखिएगा आप लोग। उसके एग्जाम्पल सदैव और एक एक इस टाइप से हमने एग्जाम्पल्स भी बहुत सारे लिए हैं, जिससे आपके कई कहीं से भी क्वेश्चंस फंसे, चाहे इन सारे एग्जाम्पल्स में से कहीं से भी क्वेश्चंस फंस जाएं, वो सत्य या महास्वर, कहीं से भी सेंटेंस फंसे तो आपको समझ आ जाए कि नहीं यह सेंटेंस हमें पढ़ा गया है और यह आता है जो आपका वृद्धि संधि में आता है। अब बात करेंगे अगले संधि की हम, यड़ संधि, जहाँ ए व र, ये सेंटेंस की बात करें जहाँ य व र ऐ ऐसे शब्द पहले आते हैं। यस, यड़ संधि की बात कर रहे हैं जहाँ य, य, व और र से पहले आधा शब्द आए, आधा शब्द मतलब इन सेंटेंस के पहले आधा शब्द जुड़ा गया हो, आधा स जोड़ा गया हो, आधा व जोड़ा गया हो, या आधा क जोड़ा गया हो, आधा प जोड़ा गया हो, आधा फ जोड़ा गया हो, ये अगर सेंटेंस आते हैं आपको तो याद रखिएगा वह संधि होगी यड़ संधि। जैसे स्वागत, स्वागत के पहले आपका वह है, वह के पहले आधा सेंटेंस आया है, इत्यादि इत्यादि। या के पहले आपको क्या है, आधा त आया है, इसलिए इस सेंटेंस को पढ़ा गया है देवागमन। देवागमन या के पहले आपको आधा सेंटेंस आया है। राज्य गम, राज्य गमन, राज या के पहले आपका आधा ज आया है। तो इस टाइप से जो सेंटेंस आते हैं याद रखिएगा वो होते हैं यड़ संधि। कौन संधि होती है, यड़ संधि होती है। यस, अब बात करते हैं अगले संधि की हम। तो अगले संधि क्या है आपके पास, अयादि संधि। क्या है अयादि संधि, क्या होती है आपको इस चर्चा हम कर लेते हैं अयादि संधि की। हर एक, हर एक हर एक स्टूडेंट्स इस पॉइंट को नोट अपने कॉपी में जरूर कीजिएगा। अयादि संधि जहां ए ऐ ओ औ की मात्रा नहीं होती है, याद रखिएगा इन सेंटेंस की मात्रा नहीं होती है। सिंपल सेंटेंस होता है, बहुत सिंपल सेंटेंस होता है, जिसको आपको शुरू क्लास में या पहली दूसरी क्लास में पढ़ाया जाता है। छोटा आ की मात्रा लगाना, छोटी सी छोटी मात्रा को लगा के पढ़ाया जाता है, वो सब होते हैं अयादि संधि के अंतर्गत। तो याद रखिएगा ए ऐ ओ औ बड़ी मात्रा का सेंटेंस न दिया गया हो, उसे अधिकतम तीन शब्द हो उसमें, और ये भी कंडीशंस है मात्रा नहीं हो लेकिन हाँ कितने सेंटेंस हो, अधिकतम तीन सेंटेंस हो, चार सेंटेंस नहीं होने चाहिए, अधिकतम तीन सेंटेंस होना चाहिए। वो होते हैं सब अयादि संधि। क्या होते हैं, अयादि संधि। फॉर एग्जाम्पल्स के लिए पवन, नायक, पावक और नयन, भवन और कमल, धावक, सावक, गायक, इस टाइप से जो सेंटेंस लिखे गए हैं आप देख सकते हैं। एग्जाम्पल्स हमने बहुत लिखा है, आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिखे गए हैं, आपको समझ आ गए होंगे उम्मीद करते हैं। अब बात करते हैं हम अगले पॉइंट्स की।
आप लोगों ने पढ़ लिया स्वर संधि, अब हम बात करेंगे व्यंजन संधि की। किस संधि की बात करेंगे? व्यंजन संधि। इसके बाद आएगा आपका विसर्ग संधि। उम्मीद करते हैं सबको समझ में आ रहा होगा। अगर जिस पॉइंट पे आपको लगता होगा कि कहीं पे हमको समझ नहीं आ रहा है या फिर कहीं पे कुछ गलतियां लिखी गई होंगी या सेंटेंस में कुछ प्रॉब्लम्स होंगे तो आप एक बार मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा कि सर आपका यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है। और जो अगर आपको नया लग रहा होगा वो भी आप नोट कीजिएगा अपने कॉपी में, अगर आप लोगों ने कॉपी बनाया होगा। लेकिन हाँ, इसमें आपको नए से नए सेंटेंस पढ़ने को मिलेंगे। यस, अब बात करते हैं हम व्यंजन संधि की। किस संधि की बात करने हैं? व्यंजन संधि की बात करते हैं। तो व्यंजन संधि क्या होती है, ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। व्यंजन संधि जहां व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने वाले आने से परिवर्तन हो जाते हैं। हाँ, जहां व्यंजन व्यंजन के बाद स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप अपने कंटेंट को नोट करने के लिए। जहां व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल या संक्षेप में हिंदी, संक्षेप में बिंदी, तो या तो पूरा में या तो पूरा म में बदल जाता है। यस, यह सेंटेंस संक्षेप में अगर हम बात करें तो एक सेंटेंस आप क्या ले सकते हैं, बिंदु। बिंदु जो होता है वो पूरा सेंटेंस किसमें बदल जाता है, म में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है, म में बदल जाता है। तो याद रखिएगा जहां व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने में जो परिवर्तन होता है वो व्यंजन संधि कहते हैं। संक्षेप में बिंदु, यह पूरा म में बदल जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए संक्षेप सम धन क्षेप और संहिता, संहिता, संहिता जो लागू होती है उससे रिलेट होता है समधन हिता, समधन हिता, ये आपका कन्वर्ट हो गया है। अब अगले सेंटेंस की कुछ और बात कर लेते हैं। आपको आधा, आधा न हो, द हो, आधा च हो, ज हो, पूरा तो त में बदल जाता है। हाँ यस, व्यंजन संधि में याद रखिएगा आधा अगर न हो, द हो, च हो, ज हो, पूरा वो किसमें बदल जाता है, पूरा त में बदल जाता है, पूरा त में बदल जाता है। जैसे उन्नति, उन्नति, उत धन नति, उत धन नति, उत धन नति किसमें बदल गया, उन्नति। उन्नता न था तो वो किसमें बदल गया, त में बदल गया, त में बदल गया, किसमें बदल गया, त में। उन्नति, उन्नति को उत धन नति, उद्भव, उद्भव याद रखिएगा न द च और ज, इसको बदलते हैं हम किसमें, त में बदलते हैं, त में हलंत त के साथ बदल देते हैं। उद्भव, उत धन भव, उज्ज्वल, उत धन वल, उच्चारण, उत धन चारण, सज्जन, सत जन जन। यस, अब बात करते हैं अगले कुछ और सेंटेंस की, आप लोग याद रखिएगा। अगला सेंटेंस जो है आधा ग है वो कम बदल जाता है, आधा जो ग होता है वो किसमें बदल जाता है, कम बदल जाता है। याद रखिएगा जो ग होता है वो किसमें बदलता है, कम बदल जाता है। ग सब व्यंजन संधि के अंतर्गत आता है। दिगंबर, दिगंबर, दिक धन अंबर, वह वगिस, वक धन इस, वक धन इस, ये सेंटेंस बदल गया। अब हम बात करते हैं आपके विसर्ग संधि की। व्यंजन संधि आप लोगों ने लिखा होगा अपने कॉपी में और आप नोट कर लीजिएगा और इस कंटेंट्स को एक बार रिवीजन करते रहिएगा। आपको इस छुट्टियों में हम बहुत सारे कंटेंट्स क्लियर करने वाले हैं, तो आप सभी छात्र इस सारे वीडियो को जरूर देखिएगा।
बात करते हैं व्यंजन संधि की, सॉरी विसर्ग संधि की। किसकी बात करते हैं? विसर्ग संधि की। थर्ड टाइप है आपका विसर्ग संधि। संधि तीन प्रकार की होती हैं, एक बार और रिकॉल कर सकते हैं। संधि कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अब बात करते हैं विसर्ग। अंग आहा, आहा के बाद विसर्ग, आहा के बाद किसी स्वर अथवा व्यंजन का आने से जो परिवर्तन होता है। हाँ, क्या बात हो रही है? आहा, आहा, अंग आहा, अंग होता है, अंग के बाद क्या आता है? आहा। आहा के बाद जो स्वर, आहा के बाद किसी स्वर अथवा व्यंजन का आने में जो परिवर्तन होता है, व्यंजन को आने में जो परिवर्तन होता है, जो परिवर्तन होता है उससे बोला जाता है विसर्ग संधि। आपको समझाया गया है। ई, उ, क, ख, प और फ is equal to ख, ख हो जाता है। ये जो सेंटेंस है सारे किसमें बदल जाते हैं? आपके ख में बदल जाते हैं। किसमें बदल जाते हैं? ख। खटखोर वाला स होता है, इसको पढ़ते हैं खटखोर वाला स बोला जाता है। हाँ, तो याद रखिएगा, निधन कपट निष्कपट हो जाता है, निधन कपट निष्कपट खटखोर वाला स है। निधन फल निष्फल हो जाता है, दुधन कर दुष्कर हो जाता है। और अगले सेंटेंस की बात करें, व छ स, ये आधा स में बदल जाता है। अगर हम बात करें व छ स, ये जो सेंटेंस रहेंगे ये आधा स में बदल जाएंगे। अगर बात करते हैं हम इस सेंटेंस की, निधन छय निश्चय, निधन छय निश्चय, आपको संधि परिवर्तन क्वेश्चंस में आता है, आपको पहचानने के लिए भी आता है और विच्छेद भी करने के लिए आता है, संधि विच्छेद भी करने के लिए आता है। तो आप लोग इस टाइप से सेंटेंस को याद रखेंगे तो बहुत आपके लिए यूजफुल होने वाला है। निधन चय बराबर निश्चय, निधन छल बराबर निश्चल। और अगले सेंटेंस की बात करते हैं हम, त स हो तो स में बदल जाता है, अगर त और स हो तो वह स में बदल जाता है। जैसे नमस्ते, क्या है? नमस्ते। नम धन ते, नम धन ते, वो किसमें बदल जाएगा? नमस्ते। निह धन तेज, निस्तेज। अगर बात करें निह धन संतान, निसंतान, निसंतान, या इसको पढ़ते हैं निसंतान। और कुछ अगले सेंटेंस की बात करें हम तो कुछ और सेंटेंस है आपके पास, इस टाइप्स के सेंटेंस को आप परिवर्तन कर सकते हैं। तपोबल, मनोबल, मनोरंजन, मन, मलो योग, मनोनीत, अघोघित, पुरोहित, अरोज, मनोभूमि, इस टाइप से सेंटेंस को आप एक्सचेंज कर सकते हैं। और नीचे कुछ और कंटेंट्स लिखे गए हैं, कंटेंट्स लिखा गया है निधन आशा बराबर निराशा, आ जो है वो राम बदल गया है। निधन आशा बराबर निराशा, निधन बल बराबर निर्बल, आशी धन वाद बराबर आशीर्वाद, निधन धर बराबर निर्धन, दुधन अभिमान बराबर दुराभिमान, चतुर्धन चतुर्धन पद बराबर चतुष्पद। यस, इस टाइप से आपके हमने आज के सेशन में संधि को पूरे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। आप इसका चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहें तो आप इसको अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं, लेकिन हाँ कॉपी में नोट कीजिएगा क्योंकि आपको नए नए कंटेंट्स आपको डेली हम प्रोवाइड कराने वाले हैं। अभी संधि की चर्चा होने वाली है, हो चुकी है। अब इसके आगे का जो पार्ट्स होगा वो रस से रिलेटेड होगा और इससे कुछ और परिवर्तन से हम लाएंगे। हाँ, तो आप लोगों ने इस सारे कंटेंट्स को नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लेके। अब यस, अब मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेशन के साथ और नेक्स्ट कंडीशन और नेक्स्ट कंटेंट के साथ। धन्यवाद आप सभी लोगों का।